स्त्री को अपने प्यार में पागल दीवानी बनाने का आज मैं आप सभी को आसान वशीकरण टोटका बताने जा रहा हूँ। सिर्फ एक बार के करते ही कोई भी स्त्री हो, सिर्फ उस स्त्री का नाम बोल करके इस वशीकरण टोटका को कर लीजिए। वह स्त्री आपको पाने के लिए 24 घंटे तड़पेगी। वह स्त्री खुद आपको अपने कमरे में बुलाएगी, आपसे प्यार करेगी, आपके साथ मनचाहे काम करेगी, आपके पीछे भागेगी वो स्त्री। सिर्फ एक बार उस स्त्री का नाम बोल करके इस वशीकरण टोटका को कर लीजिए। मेरे प्यार भक्तों, आज के जो वशीकरण टोटका है ये संभोग वशीकरण टोटका है, खास करके उनके लिए हैं जो कि सच्चे मन से, तन मन से प्यार को पाना चाहते हैं, किसी स्त्री को वश में करना चाहते हैं, स्त्री के साथ में मनचाहे काम करना चाहते हैं। मेरे प्यार भक्तों, इस वशीकरण टोटका को करने के लिए सिर्फ दो लवंग की आवश्यकता है, एक लोहे की कील की आवश्यकता है और एक सादे कागज की आवश्यकता है। इसके अलावा कोई भी सामग्री लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर चमत्कार देखिएगा कि वह स्त्री पल भर में आपके लिए बेचैन होकर खुद आपके कमरे तक आएगी या वो खुद आपको अपने पास बुलाएगी, आपके साथ रहेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। मेरे प्यार भक्तों, मैं पहले ही आपसे एक छोटा सा विनती करूंगा कि इस वशीकरण टोटका का गलत प्रयोग आप ज़्यादा नहीं करें, किसी भी गलत इंसान के हाथ में इस वशीकरण टोटका को नहीं जाने दीजिएगा। तो चलिए बताते हैं आप सभी को कि कैसे पल भर में इस संभोग वशीकरण टोटका को करना है, किसी को भी अपने तरफ आकर्षित कैसे करना है, क्या करेंगे इस वशीकरण के साथ में कि वो स्त्री आपके पास खुद चलकर आ जाए, आपसे मोहब्बत करे, आपके लिए टरपे। आइए बताते हैं। उसके पहले छोटा सा आपसे विनती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जोर दबाइएगा ताकि हम जितनी भी रहेंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। देखिएगा, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक लोहे के कील और दो लवंग को यहाँ पे साइड में हम रख देते हैं, ठीक है ना, साइड में रख देते हैं। ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, यदि आप सच्चे दिल से किसी को पाना चाहते हैं, तन मन से अपना बनाना चाहते हैं, किसी स्त्री को चाहते हैं कि वो स्त्री खुद आपको अपने पास बुलाए, आपके साथ मन चाहे काम करे, तो आप इस वशीकरण टोटका को जरूर कीजिएगा। और मैं पहले ही बता दूं कि इस वशीकरण टोटका को करने के बाद में वह स्त्री हमेशा आपके साथ रहेगी, आपके पीछे घूमेगी। यदि आप उस स्त्री से बाद में पीछा छुड़ाना चाहते हैं, वशीकरण हटाना चाहते हैं, तो वो भी मैं इस वीडियो के लास्ट में आप सभी को बता दूंगा, ठीक है ना। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा एक बार, ठीक है ना। आइए, सबसे पहले आपको करना क्या है, एक सादे कागज के ऊपर में काले स्याही से, काले स्याही से सबसे पहले इस प्रकार से गोलाकार आपको एक भाग बनाना है। क्या बनाना है? गोलाकार आपको एक भाग बनाना है। गोलाकार भाग बनाने के बाद में सबसे पहले यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर लिख देंगे संभोगा, ठीक है ना। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे एक छोटा सा, यहाँ पे इस प्रकार से आपको क्या करना है, त्रिभुज टाइप से बनाना है और इस प्रकार से बना देना है। और जो भी यहाँ पे कोण है उसमें त्रिशूल का चिन्ह बनाना है, ध्यान देना है, त्रिशूल का चिन्ह जरूर बनाना है। यदि आप चाहते हैं कि वो स्त्री पल पल आपके लिए टरपे, आपके आगे पीछे घूमे, वो खुद आपको अपने कमरे में बुलाए, दो मिनट के भीतर भीतर में आपका वशीकरण हो जाए, वह स्त्री जहां भी रहे सबको छोड़कर आपको पाने के लिए आपके पीछे दौड़े, तो आप इस वशीकरण टोटका को सिर्फ एक बार जरूर कीजिएगा। जैसे ही इतना इस प्रकार से बना दीजिएगा, बीच में आप उस स्त्री का नाम लिखें जिस स्त्री को तन मन से पाना चाहते हैं, जिसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं। चमत्कार देखिएगा, वही स्त्री खुद आपके पास आएगी, उसके पीछे आपको जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। जैसे ही इस प्रकार से आप बना लीजिएगा, आप यहाँ पे एक छोटा सा मंत्र लिखिएगा, वशीकरण मंत्र है, संभोग वशीकरण मंत्र है। इस मंत्र का प्रयोग से ही वह स्त्री आपके लिए इतना बेचैन हो जाएगी कि पल पल आपसे मिलना चाहेगी, पल पल आपसे बात करना चाहेगी। जब तक आपको देखेगी नहीं, जब तक वह स्त्री आपसे बात करेगी नहीं, तब तक उसको चैन नहीं मिलेगा। मंत्र ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, ओम कामदेवाय, यहाँ पे स्त्री का नाम लिख देना है, ठीक है ना। जिसको भी वश में करना चाहते हैं उस स्त्री का नाम यहाँ पे लिखना है, ओम कामदेवाय, उसके बाद में स्त्री का नाम, उसके बाद में मम वत्सम कुरु कुरु स्वाहा। ध्यान से देखिए, पढ़ करके हम बता देते हैं आप सभी को कि समझने में दिक्कत ना हो, ठीक है ना। ओम काम देवाय, और जहाँ पे जिस भी स्त्री को वश में करना चाहते हैं, जिसके साथ में मन चाहे काम करना चाहते हैं, उस स्त्री का नाम यहाँ पे, और जहाँ पे मम वशम कुरु कुरु स्वाहा। जैसे ही इतना हो जाएगा आपका काम पूरा हो जाएगा। अब देखिए चमत्कार कैसे करना है कि वो स्त्री आपके पास खुद चलकर आए, खुद आपको अपने कमरे में बुलाए, आपसे प्यार करे, आपके बगैर नहीं रह पाए। सबसे पहले इस कागज के ऊपर में दो लवंग रखना है, एक लवंग यहाँ पे रखना है, एक लवंग यहाँ पे रखना है, स्त्री के नाम के ऊपर, और एक लवंग यहाँ पे रखना है। जैसे ही लवंग रख दीजिएगा, आप दो अगरबत्ती जलाकर उसका धुआं इसे दिखा दीजिएगा और कागज को इस प्रकार से मोड़िएगा कि इससे बाहर लवंग नहीं निकले, लवंग नहीं निकलना चाहिए इससे बाहर, ठीक है ना। उसके बाद में उस स्त्री का सात बार नाम बोल करके इसके बीचों बीच में इस प्रकार से कील को आपको गांथ देना है।
इस कागज में इस कील को बीचों बीच में गांथ देना है। जैसे ही कील को गांथिएगा बीचों बीच में, उसके बाद में इस कील सहित इस कागज को आप उस स्त्री का इक्यावन बार नाम बोल करके अपने सर से इक्यावन बार उल्टा घुमा करके आप उसी समय रात के समय करना है वशीकरण टोटका। छः बजे शाम जब ढलता है उस समय से लेकर के रात के तीन बजे के बीच में कभी भी आप इसको कर सकते हैं। उसी समय रात में जब भी करें उसी समय इसको लेकर के आप किसी भी इमली के पेड़ के नीचे जा कर के इसको दबा दीजिएगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, वशीकरण करते समय कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं। फिर चमत्कार देखिएगा कि अगले ही दिन से वह स्त्री आपके पीछे पड़ जाएगी, आपके साथ रहेगी, आपके साथ मनचाहे काम करेगी, क्योंकि ये संभोग वशीकरण टोटका है, पल भर में चमत्कार दिखा देता है। यह आजमाया हुआ वशीकरण टोटका है। मेरे प्यार भक्तों, मैं आप सभी से एक विनती भी करूंगा कि वशीकरण कभी भी करे तो स्नान कर ले, साफ कपड़ा धारण कर ले और थोड़ी सी मात्रा में जो रुई होता है, रुई में आपको इत्र लगा लेना है और उसको दाहिने कान में अपने लगा लेना है और वशीकरण करना है। फिर चमत्कार देखिएगा, आपका वशीकरण पल भर में हो जाएगा और वह स्त्री जहां भी रहेगी आपके लिए बेचैन होकर आपके पास आ जाएगी। यदि आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जोर दबाइएगा ताकि हम जितनी भी आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।